नमस्कार, मैं हूं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं News4Nation। Lalu Yadav ने चिट्ठी लिखी नीतीश कुमार को लेकर के, उसमें लालटेन और तीर को लेकर के निशाना साधा और उसके बाद आज लालू यादव ने एक नई चिट्ठी बिहार के लोगों के नाम लिखी है। इसमें उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के बिहार के दौरे और वहां पर जो बातें की गई उस पर हमला है, कटाक्ष है। दरअसल लालू यादव ने जो बात अपने ऑफिशियल Twitter पेज से लिखी है उसके सहारे वो कहने की कोशिश कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी के झांसे में ना आएं और उनको इस बार उन, बिहार से भगाएं, इस तरह की बातें लिखने की कोशिश हुई है। तो जो ट्वीट है वो ये है कि मेरे प्यारे बिहार वासियों, इस महत्वपूर्ण चुनाव में झूठ के विक्रेता, पाखंड के उस्ताद, वादों के ठग, दावों के बाजीगर द्वारा झूठ के फ्री आश्वासनीय अविश्वासी दौर में बड़े बड़े जुमले फेंके जा रहे हैं। इनके झूठ को लपेटकर इनको जोरदार अपनी वोट की चोट से करारा जवाब देना है, ये लालू यादव ने लिखा है। और इसके बाद जो ये ट्वीट है इस पे करीब सवा तीन हजार लोगों ने लाइक किया है और करीब 615 लोगों ने रिट्वीट किया है। लालू यादव बेहद आक्रामक हैं पिछले कुछ दिनों से, एक गैप के बाद वो बैक हुए हैं Twitter पे और यहाँ पर इस तरीके से ट्वीट कर रहे हैं। चाहे राबड़ी देवी के ट्वीट्स हों उसको रिट्वीट कर रहे हैं, जो खबरें आती हैं उनको लिखने की कोशिश करते हैं। और देखिए यहाँ पर उन्होंने एक और कल की बात करें तो कल लालू यादव ने जो है सुनो मेरे छोटे भाई नीतीश और उनके नाम की भी एक चिट्ठी लिखी थी और ये चिट्ठी मतलब इसमें शब्दों के सहारे से बड़ा हमला बोलने की कोशिश हुई थी। तो ये सब कुछ है जो लालू यादव जो मैसेज है वो अपने फॉलोअर्स को, जो उनके समर्थक हैं, उन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी बक्सर और सासाराम में दो चुनावी सभाओं को संबोधित करने के लिए पहुंचे, कई वादे किए। उस मंच से लालू परिवार निशाने पर था, भ्रष्टाचार की बात हुई और कहीं ना कहीं ये कहा गया कि बिहार को पीछे ले जाने में लालू परिवार और या लालू यादव का बहुत बड़ा हाथ है। लिहाजा हमला हुआ तो लालू यादव ने भी इस तरीके से ट्वीट किया है और जनता से अपील की है कि वोट की चोट के सहारे इन जुमलेबाजों को बिहार से बाहर उखाड़ फेंके, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल है। जाहिर तौर पर लालू यादव पिछले कई दिनों से, चाहे वो नीतीश कुमार हो या प्रधानमंत्री मोदी हो, उन तमाम लोगों पर हमला बोलते रहे हैं, चाहे आरक्षण की बात हो, मुजफ्फरपुर कांड की बात हो या फिर बिहार के कुछ बेहद चर्चित मामलों का जिक्र हो, इन तमाम चीज़ों के सहारे लालू यादव जो हैं वो निशाना साध रहे हैं नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री मोदी पर। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।